स्पेशल वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कल के एक्सपायरी के जैकपॉट ट्रेड को किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है और लास्ट एक्सपायरी में जो बीस रुपये का ऑप्शन था वो दो सौ रुपया हुआ था, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है और कल के दिन हमें किस तरीके से ट्रेड करना है। तो अभी के सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बैंक निफ्टी का एनालिसिस। लास्ट वीडियो में जो मैंने आपको एनालिसिस करके बताया हुआ था, उस वीडियो में मैंने आपको क्लियर कट बताया हुआ था कि अड़तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है, जैसे ही मार्केट ने अड़तीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को ब्रेक किया, बहुत बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिला भी, लेकिन ये रेयर टाइप का मोमेंटम होता है, जनरली ऐसा मोमेंटम बार बार हम लोगों को देखने को नहीं मिलता। तो ये मोमेंटम हमें मार्केट साइकोलॉजी इंडिकेट कर रहा है, इसी साइकोलॉजी के ऊपर कल का जैकपॉट ट्रेड डिपेंड रहेगा, जो वीडियो के एंड में मैं आपको उसका कंप्लीट लॉजिक बताऊंगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक अच्छा खासा वन साइडेड मोमेंटम दिखा दिया है, मतलब यहाँ पर जितने भी कॉल राइटर ट्रैप हो चुके थे वो कॉल राइटर अभी यहाँ से मार्केट में से एग्जिट हो चुके हैं। तो हमारे लिए कल के दिन जो जैकपॉट ट्रेड मिलेगा, हाई प्रोबेबिलिटी है कि अगर पुट के साइड में वो जैकपॉट ट्रेड मिलता है तो उसमें बहुत बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशो और सक्सेस रेट हम लोगों को मिल सकता है। तो वो कहाँ पे आइडेंटिफाई करना है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। तो कल के दिन मार्केट जो है वो उनतालीस हज़ार के लेवल के नीचे आ जाता है और यहाँ पे इस तरीके का प्राइस एक्शन बनाता है, तो उस केस में हम लोग उनतालीस हज़ार का जो पुट है वो उनतालीस हज़ार के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस मात्र सत्तर से अस्सी पॉइंट का यहाँ पर स्टॉप लॉस रहेगा और नीचे की साइड में टारगेट जो रहेगा वो एक सौ अस्सी से लेकर दो सौ दस पॉइंट का टारगेट हम लोग रख सकते हैं। यहाँ पर हम लोगों के लिए पहला टारगेट जो रहेगा वो अड़तीस हज़ार सात सौ तीस तक के लेवल तक का टारगेट यहाँ पे मिल सकता है। यहाँ पे इन बिटवीन ज़्यादा कुछ सपोर्ट नहीं है तो मार्केट क्विक मोमेंटम हम लोगों को देखने को दे सकता है। अभी कल का जो एक्सपायरी है वो कल के एक्सपायरी में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट जो है वो मार्केट बोथ साइड का मोमेंटम हम लोगों को दिखा सकता है। बोथ साइड के मोमेंटम का इंडिकेशन ये होता है कि मार्केट जो है वो हम लोगों को अप और डाउन दोनों मोमेंटम दिखाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी कॉल राइटर जो है वो ट्रैप होके एग्जिट हो चुके हैं। पुट राइटर को ट्रैप होने के लिए उनतालीस हज़ार के नीचे मार्केट को आना पड़ेगा। क्वांटिटी वाइज कितना ओपन इंटरेस्ट का डेटा बनता है इसके ऊपर भी डिपेंड रहेगा। मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा, जहां पे मैं बैंक निफ्टी निफ्टी ऑप्शन के सिग्नल देता हूं, जहां पे दो लाख से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। इसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप वहां पे जाके चेक करके देख सकते हो। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो डायरेक्टली गैप अप के साथ खुलता है तो इमीडिएट कोई ट्रेड मत कीजिए, प्राइस एक्शन देख के हम लोग डिसीजन ले लेंगे। अभी देख लेते हैं कि निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप बैंक निफ्टी और निफ्टी का कंपैरिजन करोगे तो निफ्टी ज़्यादा स्ट्रांगनेस कल के दिन दिखाया हुआ है। तो निफ्टी अगर यहाँ पर सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे आता है और सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे आने के बाद इस तरीके का प्राइस एक्शन बनाता है तो उस केस में हम लोग सत्रह हज़ार छः का जो पुट है वो 17,600 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जो रहेगा वो मात्र 25 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस यहाँ पर रहेगा और नीचे की साइड में हमारा टारगेट जो रहेगा वो 70 से 80 पॉइंट का टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मार्केट अगर 17,500 के नीचे आता है तो जार के मार्केट में और भी तेज़ गिरावट हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकती है, जिस केस में मार्केट 17,440 तक भी नीचे की साइड में जा सकता है। बहुत बड़े गैप अप के साथ खुला तो इमीडिएटली कोई भी ट्रेड मत कीजिए, प्राइस एक्शन बनने के बाद डिसीजन ले लेंगे। अभी देख लेते हैं कि कल के एक्सपायरी का जो जैकपॉट ट्रेड है वो जैकपॉट ट्रेड को किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। जैकपॉट ट्रेड के लिए हम लोगों को डेढ़ बजे तक का वेट करना पड़ेगा। डेढ़ बजे के बाद हम लोग देखेंगे कि मार्केट में कौन से लेवल के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन चुका है। मान लो कि 17,600 का जो लेवल है वहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन चुका है और मार्केट ने इसको डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, तो ये हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हम लोगों को पुट की साइड देखना पड़ेगा। जैसे ही मार्केट इस लेवल के नीचे सस्टेन होना चालू हो जाएगा, ऊपर की साइड में जितने भी लोगों ने बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे वो सब लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे। अभी इनके बाय के पोजीशन को इनको स्क्वायर ऑफ करने का समय रहेगा साढ़े तीन बजे तक का। एट एनी कॉस्ट ये लोगों को साढ़े तीन बजे से पहले स्क्वायर ऑफ करना है। तो ये बाय किए हुए लोग क्या करेंगे, मार्केट में सेल का ऑर्डर पंच करेंगे। जो लोगों ने यहाँ पे लॉस एक्सपीरियंस किया रहेगा, कुछ लोग लॉस रिकवर करने के लिए डबल क्वांटिटी के साथ सेल का ऑर्डर पंच करेंगे और जो लोग साइडलाइन पर बैठे हुए ये इस प्राइस एक्शन का बेनिफिट लेने के लिए भी यहाँ पे सेल का ऑर्डर पंच करेंगे। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, मार्केट में एक सेल का बड़ा ऑर्डर फ्लो हम लोगों को देखने को मिलेगा और वो ऑर्डर फ्लो के बाद मार्केट में एक तेज़ गिरावट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो इस केस में हम लोग कौन से ऑप्शन को बाय करेंगे, हम लोग ऐसे ऑप्शन को बाय करेंगे जैसा जिसका प्रीमियम 15 से लेकर 20 रुपये तक में रहेगा, उसका स्टॉप लॉस हम लोग मात्र 5 रुपये का लगाएंगे और यहाँ पे टारगेट जो रहेगा वो सब्जेक्ट टू मार्केट मोमेंटम रहेगा। इसका YOUTUBE के ऊपर आप वीडियो देख लीजिए, वहाँ पे आपको ये आइडिया लग जाएगा। तो ये मैंने लास्ट एक्सपायरी में जो आपको ऑप्शन का ट्रेड दिया था, जहाँ पे हम लोगों को बीस रुपये का ऑप्शन था, वो बीस रुपये का ऑप्शन डायरेक्टली <clears throat> दो सौ रुपया हुआ था, वो सेम लॉजिक के ऊपर मैंने आपको दिया हुआ था। तो सेम लॉजिक को कल हम इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.